Like a Hellcat.
Part nine की शुरुआत में हम बाय शाओ एंड शिया को जिया शेंग के पास देखते हैं, जहां जिया शेंग उन दोनों को बताता है कि एक आदमी आकर मुझसे वो पेंटिंग छीन कर यहाँ से ले गया। जिसके बाद बाय शाओ उस आदमी के पास जाता है एंड उसे अच्छा सबक सिखाता है। Then next scene में हम उन दोनों को उस घर में देखते हैं जहां जिया शेंग की डीमन वाली पेंटिंग होती है। अंदर जाने से पहले हमारा बाय शाओ हमारी शिया के ऊपर दाढ़ी मूछ लगाकर उसे एक बॉय में कन्वर्ट कर देता है एंड then सिया से कहता है कि मेरा जादू सिर्फ और सिर्फ चार घंटे तक ही काम करेगा, इसलिए हमें हमारा काम बहुत जल्द ही ख़त्म करना होगा। जिसके बाद वो दोनों साथ में अंदर जाते हैं एंड अंदर जाने के बाद तो हमारी शिया नकली डॉक्टर की क्या एक्टिंग करती है। बाय शाओ एंड शिया जब वहां से जा रहे होते हैं तभी उन्हें वहीं पे जिया शेंग की डीमन वाली पेंटिंग दिखती है। बाय शाओ जब उस पेंटिंग को फाइंड करने बाहर जाता है तभी हमें पानी में एक मछली यानी कि एक फिश को दिखाया जाता है। काफ़ी फाइंड करने के बाद एट लास्ट बाय शाओ को वो पेंटिंग मिल ही जाती है। बाय शाओ जब काफ़ी देर तक शिया के पास नहीं जाता तो शिया भी उसे फाइंड करने के लिए घर से बाहर आती है। तभी वो मछली उसे पकड़कर उसे बेहोश कर देती है एंड उसके पैर को पकड़कर उसे पानी के नीचे खींचने लगती है। तभी वहाँ पे एक लड़की आती है एंड दूर से ही खड़ी होकर हमारे शिया की हेल्प करती है। बाय शाओ जब वापस आता है तो वो घर के लोगों की बातें सुनता है जो कि एक दूसरे से कह रहे होते हैं कि वो डॉक्टर कोई आम इंसान नहीं बल्कि भगवान है, क्योंकि वो ब्लू लाइट में कन्वर्ट होकर यहाँ से गायब हो गए। ये सब सुनने के बाद बाय शाओ वहाँ से चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम शिया को उसी लड़की के साथ देखते हैं एंड फाइनली हमें यहाँ पे पता चलता है कि ये लड़की कोई और नहीं बल्कि क्यू शेंग है, जिसका हमारा बाय शाओ एक हज़ार सालों से इंतज़ार कर रहा है। क्यू शेंग शिया की मोती को देखते हुए कहती है कि आखिर ये तुम्हारे पास कैसे आई, जिसे सुनकर शिया उसे बताती है कि मैं यहाँ की नहीं हूँ, मैं एक हज़ार साल पहले फ्यूचर से आई हूँ। जिसके बाद क्यू शेंग शिया के कपड़ों को कम्प्लीटली चेंज कर देती है, जिसे देखकर हमारी शिया काफ़ी ज़्यादा हैप्पी होती है। क्यू शेंग शिया से पूछती है कि आखिर तुम्हारे ऊपर किसने जादू करके तुम्हें बॉय में कन्वर्ट किया है। तभी वहाँ पे बाय शाओ आता है, जिसे देखकर हमारी शिया काफ़ी हैप्पी होती है एंड भागकर उसके पास जाती है एंड उसे अपने कपड़े दिखाने की कोशिश करती है। बट हमारे बाय शाओ का ध्यान तो शिया पे नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ क्यूशंग पे होता है। जिसके बाद वो हमारी शिया को कम्प्लीटली इग्नोर करते हुए वहाँ से भागकर, मतलब कि भागकर नहीं पर आराम से ही जाता है, बट क्यूशंग के पास चला जाता है।
ये सब देखकर हमारी शिया को काफ़ी ज़्यादा बुरा फील होता है। क्यू शेंग बाय साओ से पूछती है कि क्या तुम भी फ्यूचर से आए हो? मुझे ये तो नहीं पता कि मैं तुम्हें जानती हूँ या फिर नहीं, बट तुम इस लड़की के साथ में रह रहे हो एंड तुमने इसके ऊपर अपना मैजिक भी यूज़ किया है। इसका मतलब ये है कि तुमने हमारे डीमन वर्ल्ड के रूल्स को तोड़ा है। क्यू शेंग बाय साओ से कहती है कि ह्यूमंस एंड डीमंस एक दूसरे से कम्प्लीटली डिफरेंट हैं, इसलिए वो दोनों साथ में कभी भी नहीं रह सकते हैं और तुम्हें भी इस लड़की को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ना होगा। तो जिस पर बाय शाओ कहता है कि आप मुझे सिर्फ और सिर्फ एक महीने का टाइम दीजिए, बिकॉज एक महीने बाद मैं खुद ही इस लड़की को छोड़ दूंगा। क्यू शेंग बाय शाओ से पूछती है कि क्या तुम्हारे मन में इस लड़की के लिए फीलिंग्स हैं? तो जिस पर हमारा बाय शाओ कहता है कि बिल्कुल नहीं। जिसके बाद क्यू शेंग बाय शाओ को पनिशमेंट देती है एंड उससे कहती है कि तुम्हारी पनिशमेंट ये है कि तुम एक दिन के लिए अपनी किसी भी पावर का यूज़ नहीं कर पाओगे। शिया बाय शाओ को देखते हुए अपने आप से कहती है कि मैंने आज से पहले इसे इतना शांत कभी भी नहीं देखा। ये बाय शाओ तो उस बाय शाओ से कम्प्लीटली डिफरेंट है जो कि हमेशा मुझ पर चिल्लाता रहता है एंड मुझसे कहता है कि मैं तुम्हें मार डालूंगा, आई विल किल यू. इसका मतलब तो यही है कि बाय शाओ मुझे लाइक नहीं करता है, वो मेरे साथ सिर्फ और सिर्फ अपनी मोती के लिए रह रहा है। बट ये सब जानकर मुझे बुरा क्यों लग रहा है। द नेक्स्ट सीन में हम उन दोनों को जिया शेंग के साथ देखते हैं। जिया शेंग शिया से कहता है कि मैंने उस पेंटिंग वाली डीमन के लिए एक नाम चूज किया है एंड वो नाम है रोंग यूई। जिसके बाद जिया शेंग हमारी शिया को अपना प्यार भरा मैसेज देता है एंड उससे कहता है कि तुम प्लीज़ ये मैसेज मेरी रोंग यूई तक पहुंचा देना। जिसके बाद वो शिया से पूछता है कि आखिर तुम्हारा नाम शिया किसने रखा है? तो जिस पर शिया कहती है कि मेरा नाम शिया क्यू मेरी मॉम ने रखा था। जिसके बाद जिया शेंग बाय शाओ से भी वही सेम क्वेश्चन करता है कि आखिर तुम्हारा नाम बाय शाओ किसने रखा है, बट बाय शाओ इस क्वेश्चन का कोई भी आंसर नहीं देता है। वहीं शिया भी अपने मन में सोच रही होती है कि डीमंस के तो कोई भी पेरेंट्स नहीं होते हैं, फिर बाय शाओ को पहली बार बाय शाओ किसने बोला होगा, मतलब कि किसने बाय शाओ का नाम रखा है। जिसके बाद शिया रूम के अंदर जाकर अपना फ़ोन बाहर लाती है। आफ्टर दैट वो जिया शेंग के साथ एक सेल्फी क्लिक करती है। द नेक्स्ट सीन में हम बाय शाओ को देखते हैं जो कि अकेला बाहर बैठा होता है। जिसके बाद हमें यहाँ पे एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसे देखकर हमें पता चलता है कि बाय शाओ का नाम किसी और ने नहीं बल्कि क्यूशेंग ने रखा है एंड उसी ने पहली बार बाय शाओ को बाय शाओ बोला था।
वहीं दूर से सिया भी बाय शाओ को देख रही होती है एंड उस पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है, जिसके बाद वो अपने आप से कहती है कि जब से बाय शाओ क्यूशंग से मिला है तब से वो पागल हो गया है। और वो पागल होगा भी क्यों नहीं, बिकॉज वो अपने क्रश से पूरे एक हज़ार सालों बाद मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ बाय शाओ अपने आप से कह रहा होता है कि मुझे पता नहीं था कि मेरा नाम बाय शाओ क्यूशंग ने नहीं बल्कि मैंने खुद ही रखा था, और आज जब मैंने क्यूशंग को देखा तो उसे देखकर मुझे पहले की तरह खुशी मतलब कि हैप्पीनेस फील क्यों नहीं हुई। जिसके बाद वो भागता हुआ शिया के पास जाता है एंड उससे कहता है कि आई थिंक कि अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ पेंटिंग वाली डीमन सी चैन को बताती है कि मैं नानजियाओ के इस पोस्टर को ठीक नहीं कर सकती हूँ, बिकॉज स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों से जो कुछ भी कहा था वो सब बिल्कुल झूठ था, और मैंने आप सभी से झूठ सिर्फ और सिर्फ इसीलिए बोला बिकॉज मुझे वो मोती चाहिए थी। तभी वहाँ पे नानजियाओ की सेक्रेटरी आती है जिसे वही कैट डीमन कंट्रोल कर रही होती है, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा अजीब बिहेव कर रही होती है। तभी थोड़ी देर बाद उन सभी को पता चल जाता है कि नानजियाओ की सेक्रेटरी को कैट डीमन ने पॉजेस कर रखा है, जिसके बाद शी चैन नानजियाओ के सेक्रेटरी को कंट्रोल करता है एंड उससे पूछता है कि आखिर तुम्हें किसने पॉजेस किया है। इससे पहले कि वो कुछ भी बोलती, कैट डीमन उसे वहीं पे मार डालती है, जिसकी वजह से टाइम ट्रेवल करने वाली कैंडल जलना बंद हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ जब शिया टाइम ट्रेवल करने की कोशिश करती है तो वो ऐसा नहीं कर पाती है। ये सब देखकर बायशाओ कहता है कि इसका मतलब तो ये है कि कैंडल जलना बंद हो गई है। जिसके बाद सी चैन उस कैंडल को जलाने की कोशिश करता है बट वो ऐसा नहीं कर पाता है। बाय शाओ सिया से कहता है कि बिना कैंडल के हम टाइम ट्रेवल नहीं कर सकते हैं, और अगर उन्होंने उस कैंडल को दोबारा नहीं जलाया तो फिर हम दोनों हमेशा हमेशा के लिए यहीं पे फंस जाएंगे। जिसके बाद वो दोनों वापस जिया शेंग के घर जाते हैं, जहां जाने के बाद उन्हें पता चलता है कि जिया शेंग तो ऑलरेडी मर चुका है। द नेक्स्ट सीन में हम उन दोनों को जिया शेंग के टॉम के पास देखते हैं, जहां बाय शाओ अपने आप से कहता है कि आज मुझे पहली बार पता चला कि आखिर लोगों के मरने के बाद दूसरे लोगों को कैसा फील होता है। जब वो दोनों वापस आ रहे होते हैं तब शिया बाय शाओ से कहती है कि अगर मैं यहाँ से वापस नहीं जा पाऊंगी तो फिर मैं अपने डैड को, शी चैन को, अपनी फ्रेंड को एंड नानजियाओ को दोबारा कभी भी नहीं देख पाऊंगी। जिसे सुनकर बाय शाओ कहता है कि ये तो काफ़ी अच्छी बात है एंड देन कहता है कि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ रहना अच्छा लगता है, बल्कि मैं तो यहाँ इसलिए रहना चाहता हूँ because ancient time modern time से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ये सब सुनकर शिया बायसाओ से कहती है कि तुम यहाँ पे इसीलिए रहना चाहते हो ना because तुम यहाँ पे क्यूशेंग को देख सकते हो। आफ्टर that वो बायशाओ पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है एंड उसे काफ़ी सारा लेक्चर देते हुए कहती है कि तुम क्यूशेंग के लिए एंड अपनी स्मूथी के लिए मुझे कभी भी मार सकते हो। शिया बायसाओ से कहती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश हो because तुम सिर्फ और सिर्फ क्यूशेंग के बारे में ही सोचते हो। जिसके बाद शिया गुस्सा होकर वहां से चली जाती है। ये सब सुनने के बाद हमारा बायशाओ भी सिया पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करता है एंड अपने आप से कहता है कि आखिर एंशिएंट वर्ल्ड में उसे मेरे साथ रहने में प्रॉब्लम ही क्या है। वहीं दूसरी तरफ हमारी शिया एक होटल में बैठकर ड्रिंक कर रही होती है एंड बायशाओ पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है। शिया जब वापस जा रही होती है तभी रास्ते में उसे कुछ लोग पकड़ लेते हैं, जिसके बाद शिया उन सभी को अपने फ़ोन से डराती है एंड वहां से भाग जाती है, बट वो लोग उसे फिर से पकड़ लेते हैं। तभी सिया को वहीं पे नानजियाओ की आवाज़ सुनाई देती है, जिसे सुनकर वो अपने आप से कहती है कि ये तो इम्पॉसिबल है because अभी ना तो बायशाओ पैदा हुआ था और ना ही नानजियाओ। बट जैसे ही वो बाहर निकलती है तो अपने सामने नानजियाओ को देखकर कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाती है एंड अपने आप से कहती है कि इसका मतलब कि नानजियाओ ने हमसे झूठ बोला, इसका मतलब कि नानजियाओ बायशाओ से 200 साल बड़ी है। शिया जब नानजियाओ के रूम में होती है तभी उसे वहीं पे टाइम ट्रैवल करने वाली कैंडल्स दिखती हैं, जिसके बाद शिया एक कैंडल अपने पास रख लेती है। देन नेक्स्ट सीन में हम बायशाओ को देखते हैं एंड उसे भी कुछ लोग पकड़कर उसी जगह पे लाते हैं जहां पे हमारी शिया होती है। शिया जब कहीं जा रही होती है तभी रास्ते में वो बायशाओ को भी देख लेती है एंड वो दोनों एक दूसरे को देखकर कम्प्लीटली शॉक्ड हो जाते हैं। तभी वहाँ पे नानजियाओ भी आ जाती है एंड बायशाओ को देखकर कम्प्लीटली इम्प्रेस हो जाती है। शिया बायशाओ से कहती है कि मैंने नानजियाओ की एक कैंडल चुरा ली है और इस कैंडल की हेल्प से हम दोबारा टाइम ट्रैवल कर सकते हैं, बट अगर तुम क्यूशेंग के साथ रहना चाहते हो तो फिर तुम एंशिएंट वर्ल्ड में रुक सकते हो। ये सब सुनने के बाद बायशाओ शिया के हैंड को पकड़कर काट लेता है, जिसे देखकर शिया उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करती है। आफ्टर that बायशाओ अपने हाथ में जो कुछ भी लिखता है वो शिया के हाथ में अपने आप ही लिख जाता है। इसका मतलब कि दूर जाने के बाद भी वो दोनों हाथ में लिखकर एक दूसरे से बातें कर सकते हैं, जिसके बाद वो दोनों साथ में काफ़ी मस्ती करते हैं। बायशाओ सिया से कहता है कि जब भी तुम किसी खतरे में हो ना तब तुम अपने हाथ में क्रॉस का साइन बना देना।
और उसे बनाते ही मैं तुम्हारे पास तुम्हारी हेल्प करने के लिए आ जाऊंगा। शिया बाय शाओ से पूछती है कि क्या तुम मेरे साथ वापस चलना चाहते हो, तो जिस पर बाय शाओ कहता है कि हाँ बिल्कुल, because मैं यहाँ का नहीं हूँ। जिसके बाद वो दोनों फिर से टाइम ट्रैवल करते हैं, बट हमारी शिया अपना फ़ोन एंशिएंट वर्ल्ड में ही भूल जाती है। वहीं दूसरी तरफ जब नानजियाओ अपना फ़ोन ओपन करती है तो न्यूज़ देखकर उसे पता चलता है कि शिया एंड बाय शाओ वापस आ चुके हैं, बिकॉज उस न्यूज़ में लिखा होता है कि एक कपल जिन्होंने एंशिएंट टाइम के कपड़े पहने हुए थे वो फीमेल हॉट टब से बाहर निकले, बट सीसीटीवी में उनके अंदर जाने की कोई भी रिकॉर्डिंग नहीं है। जिसके बाद नानजियाओ टीवी ऑन करके उन दोनों को देखती है। तभी थोड़ी देर बाद वो दोनों नानजियाओ के घर वापस आ जाते हैं। बाई शाओ नानजियाओ से पूछता है कि नानजियाओ क्या तुमने मुझसे कुछ छिपाया है और वैसे तुमने मुझसे कितनी बार झूठ बोला है। ये सब सुनकर हमारी शिया भी मुस्कुरा रही होती है एंड नानजियाओ से कहती है कि तुम पूरे 1900 इयर्स की हो चुकी हो, इसका मतलब कि तुम बाई शाओ से 200 साल की बड़ी नहीं बल्कि 500 सालों की बड़ी हो। आफ्टर दैट वो सभी मिलकर नानजियाओ के काफ़ी मज़े लेते हैं बिकॉज जिस पोस्टर को शी चैन ने फाड़ा था वो नकली था, जिसे हमारी शिया ने एंशिएंट वर्ल्ड में रोड के किनारे से खरीदा था। जिसके बाद वो सभी मिलकर शिया एंड बाई शाओ को नानजियाओ के सेक्रेटरी के बारे में बताते हैं। तभी बाई शाओ एक ब्लैक पेपर को देखते हुए कहता है कि ये तो बैफंग का है, इसका मतलब कि उस कैट डीमन का बैफंग के साथ कोई ना कोई कनेक्शन जरूर है। After that Shiya painting demon को जिया शेंग के बारे में सब कुछ बताती है। आफ्टर दैट शिया उसे जिया शेंग की फोटो दिखाने के लिए अपना फोन फाइंड करने की कोशिश करती है, बट वो उसे नहीं मिलता है। द नेक्स्ट सीन में हम उसी पेंटिंग को एक म्यूजियम में लगे हुए देखते हैं। शिया जब जाओजिंग से बातें कर रही होती है तो बाय शाओ उसे देखकर काफ़ी ज़्यादा जेलसी फील करता है एंड अपने हाथ में लिखता है कि लेट्स गो होम बिकॉज मैं बहुत जल्दी में हूँ, जिसे देखकर शिया उस पर गुस्सा करती है। शिया नानजियाओ से पूछती है कि आखिर बाय शाओ का नेम किसने रखा था, तो जिस पर नानजियाओ कहती है कि और किसने, क्यूशेंग ने, जिसे सुनकर शिया थोड़ा सैड हो जाती है और अपनी एंड बाय शाओ की एंशिएंट टाइम वाली मेमोरीज को याद करती है। शिया जब सो रही होती है तो बाय शाओ अपने हाथ में शिया का नाम लिखता है, जिसके बाद वो कैलेंडर लेकर डेट को क्रॉस करने जाता है, बट इस बार बाय शाओ डेट को बिना क्रॉस किए ही उस कैलेंडर को साइड में रख देता है। द नेक्स्ट सीन में हम एक लड़के को देखते हैं जो कि उस पेंटिंग को देख रहा होता है। तभी उस पेंटिंग से वो डीमन बाहर निकलती है एंड इसी के साथ हमारा पार्ट नाइन यहीं पे ख़त्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching my explanation. Stay safe and healthy. Bye bye.